हलो फ्रेंट्स स्वागत है आपका मायो फामिली चैनल में आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं उस्टीडियर प्लेसेंटा के बाड़े में तो चलिए सबसे बहले जानते हैं कि प्लेसेंटा क्या होता रहे यह एक औरगन है जो आपके बेवी को ऑक्सिजन और जरूरी नूट्रियंट देता है इसलिए यह प्रेगनेंसी के दौरान एक इंपोर्टेंट रोल प्ले करता है आपकी अर्टरसांट रिपोर्ट से पता चलता है कि प्लेसेंटा एंटीरियर पोसेशन में है या फिर प्लेसेंटा इस केस में प्लेसेंटा यूट्रस की बाक, बॉल और स्पाइन के पास जोड़ा हुआ होता है अगर हम पोस्टीरियर को एंटीरियर प्लेसेंटा से कंपेर करें तो एंटीरियर पोसेशन में प्लेसेंटा आगे की तरफ अटाच होता है यह दोनों पोसेशन्स नॉर्मल मानी जाती हैं इसके अलावा पॉस्टीरियर प्लेसेंटा को ज्यादा फायदेवन्द माना गया है क्योंकि इसमें आप अपने बच्चे की मूव्मेंट्स को ज्यादा रहसूस करते हैं वहीं एंटीरियर प्लेसेंटा के केस में प्लेसेंटा बेवी और एब्डॉम के बीच में ज्यादा स्पेस बना देता है मिट्स अबाउट पॉस्टीर प्लेसेंटा एक होने बली मा के रूप में आपके मन में प्लेसेंटा पॉजिशन और नॉर्मल जिलिवरी को लेकर कई सारे सवाल आते हैं तो चलिए इसी से रिलेजेट कुछ ऐसे मिट्स पर और रौ नमबर टू पॉस्टीर प्लेसेंटा की वजह से फीटल मुव्मेंट बढ़ जाता है कुछ रिपोट सजेस्ट करती है कि अगर प्लेसेंटा बैट पर होता है तो मदर्स को प्रेगनेंसी की तोरा तेज किक्स महसूस होती है और वहीं अगर एंटीरियर प्लेसेंटा होता है तो मदर्स को धी में धी में से किक महसूस हो सकती है हाला कि इसके पीछे कोई साइंटिफिक या सॉलिड रिसर्च नहीं है पॉस्टीरियर प्लेसेंटा की वजह से प्री टर्म लेवर का खत्रा हो सकता है ऐसे कोई भी ऑप्स्टेट्रिक्स गाइडलाइन्स नहीं है जो पॉस्टीरियर प्लेसेंटा की वजह से प्री टर्म जिलिवरी का खत्रा बढ़ा दे और ना ही एंटीरियर प्लेसेंटा की व पुजिशन के बारे में जान सकते हैं उमेद हैं कि आपको इस वीडियो जरूर पसद आया होगा और अगर आपको इस वीडियो यूसफुल लगा है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करना ना भुले कॉमें सेक्शन में अपनी विचार जरूर बताएं और अपने फ्रेंद्स और फैमिली के साथ भी इस इंपॉर्टन इंफिकेशन को शेर करें साथ ही माईलो फैमिली चानल को सब्सक्राइब करें और हमारे बेल आइकन पर जरूर प्लिक कर देना ताकि समय समय पर हमारी तरब से आपको नोटिफिकेशन आती रहें